जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat। दोस्तों, bharatiya janata party ने आज शाम लोकसभा चुनाव 2024 के लिए एक सौ पचानवे लोकसभा उम्मीदवारों की अपनी पहली लिस्ट जारी कर दी है। पहली सूची में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत 34 केंद्रीय मंत्रियों के नाम शामिल हैं, जिनमें झारखंड से जनजातीय मामलों के मंत्री और केंद्रीय कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा और अन्नपूर्णा देवी दो मंत्री झारखंड से भी हैं। भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावड़े ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यह जानकारी दी कि pm modi की अध्यक्षता में 29 फरवरी को bharatiya janata party केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में 16 राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों की लोकसभा सीटों के लिए उम्मीदवारों के नाम फाइनल हुए थे। तावड़े ने कहा कि pm modi एक बार फिर वाराणसी से चुनाव लड़ेंगे। भाजपा की पहली लिस्ट में 28 महिलाएं हैं, अनुसूचित जाति के 27, अनुसूचित जनजाति के 18, ओबीसी 18 और 47 50 साल से कम उम्र के लोगों को लोकसभा चुनाव के लिए टिकट मिला है। भाजपा की पहली सूची में यूपी की 51, पश्चिम बंगाल की 20, मध्य प्रदेश की 24, गुजरात की 15, राजस्थान की 15, केरल की 12, तेलंगाना की 9, असम की 11, झारखंड की 11, छत्तीसगढ़ की 11, दिल्ली की 5, जम्मू कश्मीर की 2, उत्तराखंड की 3, अरुणाचल की 2, गोवा की 1, त्रिपुरा की 1, अंडमान की 1, दमन और दीव की 1 सीटों के लिए उम्मीदवारों के नाम शामिल हैं। दोस्तों, झारखंड में 11 सीटों के लिए प्रत्याशियों की घोषणा की गई है। इन प्रत्याशियों में राजमहल से ताला मरांडी का नाम शामिल है। ताला मरांडी का नाम पहले भी राजमहल से चल रहा था। दुमका से सांसद सुनील सोरेन दोबारा चुनाव लड़ेंगे वहां से। गोड्डा के निशिकांत दुबे चौथी बार वहां से चुनाव लड़ेंगे। कोडरमा से अन्नपूर्णा देवी को फिर एक बार भाजपा ने टिकट दिया है। रांची के सांसद संजय सेठ का टिकट भी रिपीट हो गया है। जमशेदपुर के सांसद विद्युत वरण महतो को भी तीसरी बार चुनाव लड़ने के लिए बीजेपी ने टिकट दिया है। विद्युत वरण महतो दो बार से जमशेदपुर सीट से सांसद हैं। इस बार उनके बदले जाने की चर्चा चल रही थी, लेकिन कुर्मियों का प्रेशर काम आ गया। कुर्मी काफ़ी दिनों से भाजपा पर दबाव बना रहे थे अपने प्रतिनिधित्व के लिए और भाजपा उम्मीदवार की तलाश में थी जमशेदपुर सीट से, लेकिन कोई अच्छा कुर्मी उम्मीदवार नहीं मिला और विद्युत वरण महतो एक बार फिर तीसरी बार चुनाव लड़ेंगे। सिंहभूम से गीता कोड़ा को टिकट मिला, जैसी कि उम्मीद थी। गीता कोड़ा भाजपा में शामिल हुई थी कुछ दिन पहले और तब से ही ये चर्चा थी कि गीता कोड़ा को ही सिंहभूम सीट से bharatiya janata party उतारेगी। खूंटी से अर्जुन मुंडा एक बार फिर चुनाव लड़ेंगे। 2019 में उन्होंने बहुत कम वोटों के अंतर से जीत हासिल की थी, लेकिन इस बार फिर भाजपा ने उन पर भरोसा जताया है कि वे खूंटी की सीट निकाल सकते हैं।
लोहरदगा से सांसद सुदर्शन भगत का टिकट काट दिया गया है। वहां से भाजपा ने समीर उरांव को टिकट दिया है। आशा लकड़ा को राज्यसभा भेजे जाने की चर्चा के बीच ये कहा जा रहा था कि समीर उरांव या डॉक्टर अरुण उरांव में से किसी को उम्मीदवार बनाया जाएगा, लेकिन समीर उरांव पर भाजपा ने भरोसा किया। समीर उरांव राज्यसभा के सांसद हैं और इसी मार्च महीने में उनका कार्यकाल खत्म हो रहा है। समीर उरांव जो भाजपा जनजाति मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनको इस बार लोकसभा का टिकट दिया गया है। पलामू से वीडी राम का टिकट कटने की चर्चा काफ़ी दिनों से चल रही थी, क्योंकि उनकी उम्र सत्तर से ऊपर हो गई है, लेकिन पलामू में वीडी राम को एक बार फिर टिकट दे दिया गया है। भाजपा ने उन पर भरोसा कायम रखा है। हजारीबाग में पूर्व केंद्रीय मंत्री और यशवंत सिन्हा के बेटे जयंत सिन्हा का टिकट काट दिया गया है। उनकी जगह पर मनीष जायसवाल जो हजारीबाग से विधायक हैं, उनको टिकट दिया गया है लोकसभा चुनाव का। तो ग्यारह प्रत्याशियों के जो नाम भाजपा ने आज घोषित किए हैं, उनमें दो सांसदों का टिकट कट गया है, लोहरदगा से सुदर्शन भगत का और हजारीबाग से जयंत सिन्हा का। लोहरदगा से सुदर्शन भगत की जगह समीर उरांव को टिकट दिया गया है और नए प्रत्याशियों के रूप में सिंहभूम सीट से गीता कोड़ा इस बार भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी होंगी। पिछली बार वे कांग्रेस से चुनाव जीती थीं। राजमहल से ताला मरांडी को टिकट मिला है। बाकी सारे सांसदों को भारतीय जनता पार्टी ने दोबारा टिकट दिया है, लेकिन तीन सीटों पर उम्मीदवार अभी घोषित नहीं किए गए हैं। ये तीन सीटें हैं धनबाद, चतरा और गिरिडीह। धनबाद और चतरा में उम्मीदवारों को बदलने की चर्चा लंबे समय से चल रही है। धनबाद से पीएन सिंह सांसद हैं और चतरा से सुनील सिंह सांसद हैं। दोनों दो दो बार सांसद रह चुके हैं और इन दोनों का ही टिकट काटे जाने की चर्चा काफ़ी ज़ोरों पर चल रही थी, काफ़ी लंबे समय से चल रही थी। पीएन सिंह की उम्र हो गई है, वो भी सत्तर साल से ऊपर के हैं और स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं उनके साथ हैं। सुनील सिंह का भी टिकट कटने की चर्चा चल रही थी। ये कहा जा रहा था कि क्षेत्र में उतना समय नहीं दे पाते हैं, लेकिन अब ये देखना है कि क्या भारतीय जनता पार्टी इन दोनों को वापस रिपीट करती है या इनकी जगह नए प्रत्याशियों को लाती है। गिरिडीह सीट पर यह कहा जा रहा था कि आजसू पार्टी इस बार चुनाव लड़ने की इच्छुक नहीं है और इसके बदले आजसू पार्टी हजारीबाग से चुनाव लड़ना चाहती है, लेकिन हजारीबाग से मनीष जायसवाल के नाम की घोषणा के बाद इन अटकलों पर विराम लग गया है और अब ये देखना होगा कि क्या आजसू पार्टी गिरिडीह सीट पर प्रत्याशी उतारती है या फिर भारतीय जनता पार्टी को यह सीट मिल जाती है चुनाव लड़ने के लिए। गिरिडीह से फिलहाल आजसू के चंद्रप्रकाश चौधरी सांसद हैं, लेकिन अब ये देखना होगा क्योंकि गिरिडीह की सीट पर जेबीकेएसएस के जयराम महतो चुनाव लड़ने की घोषणा कर चुके हैं और माना जा रहा है कि जयराम महतो के चुनाव लड़ने की घोषणा से वहां का समीकरण प्रभावित हो सकता है, क्योंकि गिरिडीह कुर्मी बहुल सीट है।
तो अब गिरिडीह सीट पर मुकाबला दिलचस्प हो जाएगा और अब यह देखना होगा कि गिरिडीह पर भाजपा लड़ेगी या आजसू के लिए वो सीट छोड़ देगी, इसलिए घोषणा नहीं की गई है ताकि आजसू वहां प्रत्याशी की घोषणा कर सके। लेकिन धनबाद और चतरा सीट, जहां दो राजपूत सांसद हैं और दोनों को बदले जाने की चर्चा चल रही थी, तो अब दोनों सीटों पर पूरे झारखंड की नज़र लगी हुई है, नज़र गड़ी हुई है कि पीएन सिंह और सुनील सिंह को टिकट दोबारा मिलेगा या फिर उनकी जगह किसी नए प्रत्याशी को भारतीय जनता पार्टी उतारेगी। तो, तो अब जबकि इंडिया अलायंस झारखंड में सीटों के बंटवारे को लेकर अंतिम घोषणा तक नहीं कर पाया है, घोषणा तो क्या कहेंगे, फाइनल भी नहीं हो पाया इन दलों के बीच कि कितनी सीटों पर कांग्रेस लड़ेगी, कितनी सीटों पर झारखंड मुक्ति मोर्चा लड़ेगा, आरजेडी और वाम दलों को कितनी सीटें मिलेंगी, इन सब पर अभी इंडिया अलायंस का कोई स्वरूप ही नहीं बन पाया है। और इधर भारतीय जनता पार्टी ने 14 में से 11 सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। तो दोस्तों, लोकसभा चुनाव की घोषणा के पहले भारतीय जनता पार्टी ने झारखंड से 11 उम्मीदवारों की सूची फाइनल कर दी है और इंडिया अलायंस में अभी तक सीटों का स्वरूप ही फाइनल नहीं हो पाया है। ऐसे में अब ये देखना होगा कि इंडिया अलायंस में सीटों को लेकर क्या समझौता होता है और कौन सा दल किस सीट पर चुनाव लड़ता है, कांग्रेस कितनी सीटें लेती है, जेएमएम को कितनी सीटें मिलती हैं, आरजेडी और वाम दलों को क्या सीटें मिलेंगी या नहीं, और किन सीटों पर कौन सा उम्मीदवार फाइनल होगा। इन सब में अभी लग रहा है कि इंडिया अलायंस में अभी काफ़ी समय लगेगा, जबकि भारतीय जनता पार्टी ने घोषणा करके अपने उम्मीदवारों की चुनाव की तैयारी का शंखनाद कर दिया झारखंड में। तो लोकसभा चुनाव झारखंड में बहुत दिलचस्प होने जा रहा है। हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के बाद जो राजनीतिक माहौल झारखंड में बना है, उसको देखते हुए यह माना जा रहा था कि आदिवासियों का रुख जो है, आदिवासियों की सहानुभूति जेएमएम कांग्रेस गठबंधन की तरफ जा सकती है। इसको काउंटर करने के लिए बीजेपी ने उम्मीदवारों की घोषणा काफ़ी पहले कर दी है और सभी पांच सुरक्षित सीटें जो यहाँ आदिवासियों के लिए, एसटी के लिए आरक्षित हैं, उन सभी पांच सीटों पर भी उम्मीदवारों की घोषणा भारतीय जनता पार्टी ने कर दी है। सिर्फ तीन सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा बाकी है, गिरिडीह, धनबाद और चतरा। तो दोस्तों, अब ये मुकाबला बहुत दिलचस्प हो गया है लोकसभा चुनाव का। तो दोस्तों, अब ये देखना होगा कि जिन दो सांसदों का टिकट कटा है, हजारीबाग से जयंत सिन्हा का और लोहरदगा से सुदर्शन भगत का, उनका क्या रुख रहता है। जयंत सिन्हा के पिता यशवंत सिन्हा भी भाजपा में थे, बाद में उन्होंने भाजपा छोड़ दी, राष्ट्रपति का चुनाव भी उन्होंने लड़ा। तो क्या जयंत सिन्हा भी पिता की राह चलेंगे? क्या वो भी अब कोई दूसरा दल तलाशेंगे लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए, या चुपचाप पार्टी का फैसला मान लेंगे? सुदर्शन भगत तो संघ के बैकग्राउंड से आते हैं, इसलिए उनकी उम्मीद कम है कि वो पार्टी लाइन के खिलाफ जाएंगे। लेकिन जयंत सिन्हा पर नज़रें ज़रूर रहेंगी कि उनका अगला रुख क्या रहता है। तो दोस्तों, ये अपडेट था कि भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा चुनाव के लिए ग्यारह उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं। इंडिया अलायंस में भी सीटों का स्वरूप फाइनल नहीं हुआ है। तो आगे इंडिया अलायंस में क्या होता है इस पर नज़र बनाए रखेंगे और इस पर भी नज़र बनाए रखेंगे कि bharatiya janata party और आजसू गिरिडीह, धनबाद और चतरा की सीटों पर कब उम्मीदवारों के नाम फाइनल करती है। दोस्तों, इस वीडियो पर अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक इजाज़त दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।